गुड आफ्टरनून एवरीवन मैं Dr Shikha Gupta जयपुर से दूरबीन के ऑपरेशन की विशेषज्ञ तथा आईवीएफ विशेषज्ञ। आज आपको role of laparoscopy in infertility के बारे में बताना चाहती हूँ। मतलब दूरबीन द्वारा करे जाने वाले ऑपरेशन का निसंतानता में क्या क्या फ़ायदा है। तो Laparoscopy को बहुत सारे लोग ये मानते हैं या किसी भी तरह के ऑपरेशन को अगर निसंतानता में करना पड़ता है तो ज़्यादातर जो मरीज़ है वो उसे एक अभिशाप मानते हैं। और मैं आपको ये एक बताना चाहती हूँ कि वो एक अभिशाप नहीं, वो एक वरदान है, क्योंकि दूरबीन द्वारा बहुत बार छोटे मोटे फ़ायदे पेशेंट को इतने हो जाते हैं कि पेशेंट उस ऑपरेशन के बाद कंसीव हो जाते हैं, या फिर हमें कुछ ऐसी बीमारियाँ जो कि सोनोग्राफी या ट्यूब टेस्ट करने के से नहीं पता चलती, वो हमें दूरबीन के द्वारा पता चलती है। तो जनरली मेरा ये जनरली मैं कब Laparoscopy करती हूँ पेशेंट की? Laparoscopy या तो मैं तब करती हूँ या फिर जैसे कि सोनोग्राफी में क्लियर कट कुछ है, जैसे कई बार गर्भाशय के अंदर गांठ होती है, पॉलिप जिसको बोलते हैं, तो उसके लिए मैं हिस्ट्रोस्कोपिक पॉलिपेक्टमी करती हूँ। दूसरा, अगर मुझे कोई अंडदानी में गांठ या एंडोमेट्रियोमा दिखाई देता है तो मैं पेशेंट को Laparoscopy सजेस्ट करती हूँ। तीसरा, अगर मुझे पेशेंट के गर्भाशय में fibroids दिखाई देते हैं तब मैं पेशेंट को दूरबीन का ऑपरेशन की सलाह देती हूँ। या फिर कई बार जैसे पेशेंट्स तीन चार महीने हो गए मेरे पास ट्रीटमेंट लेते हुए, कंसीव नहीं हो रहे और मैंने उनका ट्यूब टेस्ट करवाया और ट्यूब टेस्ट में एक ट्यूब ब्लॉक आ गई या दोनों ट्यूब ब्लॉक आ गई, तो मैं उनको दूरबीन के ऑपरेशन की सलाह देती हूँ। और कई बार पेशेंट तीन चार महीने ट्रीटमेंट करा लिया, सारे टेस्ट नॉर्मल आ रहे हैं, सोनोग्राफीज़ नॉर्मल आ रही हैं, ट्यूब टेस्ट नॉर्मल आ रहा है, सब कुछ नॉर्मल आ रहा है और कंसीव नहीं हो पा रहे, तो कई बार अनआइडेंटिफाइड कॉजेज़, ऐसे कारण जो कि हमें सिंपल जांचों से नहीं पता चल रहे और हमें शायद Laparoscopy से कुछ और पता चल जाए, तब मैं पेशेंट को Laparoscopy की सलाह देती हूँ। तो अब हम Laparoscopy से पेशेंट को क्या-क्या फ़ायदा पहुँचा सकते हैं जिससे कि पेशेंट को कंसीव होने में ईजी रहता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, गर्भाशय में पॉलिप है, सिंपल गांठ है, जो कि सिंपल हिस्ट्रोस्कोपिक पॉलिपेक्टमी, मतलब हिस्ट्रोस्कोप का मतलब होता है कि एक दूरबीन गर्भाशय के अंदर जाती है और उसके द्वारा हम पेशेंट का पॉलिप निकाल देते हैं। तो वो procedure दस या पंद्रह मिनट का होता है, कोई स्पेशल बेड रेस्ट नहीं होता और पेशेंट अच्छा हो जाता है। उसी तरह कई बार पेशेंट को कॉर्नुअल, कॉर्नुअल ब्लॉक मतलब जो पेशेंट के ट्यूब्स के जो एंड्स गर्भाशय की तरफ हैं, उन एंड्स में ट्यूब टेस्ट में ब्लॉक आ जाता है तो हम उसे खोल देते हैं। कई बार उनका जो ब्लॉक है वो डिस्टल ब्लॉक होता है, मतलब जो एंड अंडदानी के पास है वहाँ ब्लॉक है, फिम्ब्रियोप्लास्टी करते हैं और ट्यूब खोल देते हैं। पेशेंट कई बार जो पीसीओडी पेशेंट्स होते हैं, ट्रीटमेंट कराए जा रहे हैं, आईयूआई कराए जा रहे हैं, नहीं कंसीव हो रहा, नहीं कंसीव हो रहा, ट्रीटमेंट देने से थक भी गए हैं और उनसे उसको फ़ायदा भी नहीं हो रहा और अब और देने से उसको नुकसान होने के चांसेस हैं, तब हम समथिंग कॉल्ड ओवेरियन ड्रिलिंग करते हैं। मतलब ओवरी के अंदर सिक्स टू एट छोटे छोटे पंक्चर्स कर देते हैं ताकि उनको नेचुरली एग बनने लग जाए। तो मेरे तो I have such number of patients whom I had done drilling and they all conceived. उनको मैंने ड्रिलिंग किया और वो फिर मैंने उनको बोला अभी कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं, सिक्स टू एट मंथ्स आप नेचुरली ट्राई करो, एंड they conceived. उसके अलावा अनदर एडवांटेजेस कि हम Laparoscopy के दौरान अंडेदानी में कोई गांठ है उसको निकाल सकते हैं, गर्भाशय की गांठ है उसको निकाल सकते हैं। दूरबीन के ऑपरेशन के फ़ायदे, पेशेंट उसी दिन घर चला जाता है, उसी दिन खाली रेस्ट करना होता है, अगले दिन से पेशेंट अपने सब काम खुद कर सकती है, तीन चार दिन बाद अपना जॉब रिज्यूम कर सकती है। जिसमें will power ज़्यादा हो, जो ज़्यादा स्ट्रांग हो, वो तो दो दिन बाद ही अपना काम रिज्यूम कर सकते हैं। Laparoscopy में सिर्फ एक ही प्रिकॉशन होता है कि आपको डेढ़ महीने तक वेट नहीं लिफ्ट करना। उसके अलावा आप अपने सब काम कर सकते हैं। ना तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन होता है, ना पेशेंट को कोई अपना ट्रैवल कैंसिल करना पड़ता है, ना पेशेंट को रिकवरी में कोई टाइम लगता है। तो Laparoscopy के द्वारा हम कई बार जैसे पेशेंट के गर्भाशय डबल गर्भाशय होते हैं और गर्भाशय में झिल्ली होती है तो वो भी निकाल दी जाती है। आजकल हिस्टेरोस्कोपिक सेप्टल रिसेक्शन, आज से थर्टी फोर्टी ईयर्स पहले अगर डबल गर्भाशय होता था तो इतना बड़ा कट लगता था पेट पे और पेशेंट के गर्भाशय को, दो गर्भाशय को जोड़कर एक करा जाता था। आजकल तो बहुत आसान काम हो गया है। छोटी सी दूरबीन आती है फोर टू सिक्स मिलीमीटर की, वो गर्भाशय के अंदर जाती है पेशेंट के और वो झिल्ली को काट देती है और पेशेंट फिर दो महीने बाद प्रेगनेंसी प्लान कर सकता है, जिसको कि हम हिस्टेरोस्कोपिक सेप्टल रिसेक्शन कहते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि गायनेकोलॉजी के अंदर दूरबीन का प्रयोग सबसे पहले निसंतानता के पेशेंट्स के लिए ही चालू हुआ था, क्योंकि निसंतानता के पेशेंट्स में बड़ा ऑपरेशन, पेट खोल के ऑपरेशन पेशेंट के लिए परेशानी का कारण बन जाता है। और दूसरा, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर ने कुछ ख़राब कर दिया तो कोई इंजरी कर दी तो ऐसे तो देखो कॉम्प्लिकेशंस किसी भी चीज़ में हो सकते हैं, but those are rare complications, one in ten thousand, one in twenty thousand, just like road accidents. तो वो I would call it an accident, वो एक्सीडेंट्स होते हैं। अदरवाइज़ ज़्यादातर पेशेंट, 99% पेशेंट्स को हमेशा दूरबीन का ऑपरेशन द्वारा फ़ायदा ही पहुंचा है। Thank you.